लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले मौसम खत्रे में उत्तर भारत अगले 96 घंटों में आसमान से बरसेगी आफ़त मौसम विभाग की चेतवनी आखिरकार गर्मी से जूचते हुए लोगों को भुदवार को हुई बारिश ने राहत प्रदान की है दिल्ली एंसियार और साथ लगते इलाकों में भुदवार सुबह हुई बारिश से लोगों के चेहरे पर रोनक साफ देखी जा सकती है मानसून के उतर भारत में दस्तक देने के बाद मौसम खुशगवार हो गया मौसम विभाग ने कुछ इलाकों में भारी बारिश की संभावना को देखते हुए अलर जारी किया है विभाग का कहना है कि दिल्ली और उसके साथ लगते इलाकों में अगले दो-तीन दिनों में भारी बारिश हो सकती है दिल्ली के आलावा हर्याना और उतराखंड में भी मानसून की जोरदार बारिश की आशंका को देखते हुए मौसम विभाग ने कहा है कि अगले 72 से 96 घंटों में भारी मूसलाधार बारिश होने की संभावना है मौसम विभाग ने चितावनी जारी की है कि प्री मौनसून के कारण हर्याना और आसपास के इलाकों में अगले चार दिन 28 जून से 1 जिलाई तक भारी बारिश हो सकती है कई राज्यों में भुद्वार राथ से बारिश हुई है और मौसम को देखते हुए अगले 48 से 72 घंटों के बीच चोरतेज होने की संभावना अधिक है भारत के इन राज्यों कैथल, करनाल, जीन्द, पानीपत, हिसार, फत्तेहबाद, यमुनानगर और अंबाला में 7 सेंटिमीटर तक मानसून वर्षा होनी की संभावना है राज्य में भारी बारिश की आशंका 28 और 29 जून को बताई गई है परन्तु इसके बाद के दो में भी बारिश हो सकती है उत्तराखंड में भी आने वाले कुछ दिनों में मूसलाधार बारिश हो सकती है इसलिए वहाँ पर भी अलर्ट जारी कर दिया गया है दिनांग 27 और 28 जून को यलो अलर्ट के साथ 37 जून से 1 जिलाई तक और एज अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग ने उत्तराखंड में अगले 5 दिनों तक भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है